किसान भाइयों नमस्कार, आपका स्वागत है एक बार फिर से फार्मिंग नॉलेज यूट्यूब चैनल पे। किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Duck Farming के बारे में। Duck Farming से रिलेटेड एक क्वेश्चन हमारे दिमाग में हमेशा रहता है कि हमारी तो बत्तखें जो होती है वो अपना अंडा खुद hatch नहीं करती है, खुद नहीं सेवती है अपने अंडे को, अपने अंडे से खुद उन्हें बच्चा तो नहीं होता है, तो हमें या तो इंक्यूबेटर रखना पड़ता है, नहीं तो मुर्गियाँ रखना पड़ती है। तो क्या 100 बत्तख के लिए हमें कितना मुर्गी रखना होगा? तो इसकी मैं एकदम 100% सही जानकारी दूंगा कि अगर आपको 100 बत्तख, 100 बत्तख का मतलब मादा 100, 100 बत्तख का मतलब लोग ये समझ लेते हैं कि 80 नर और 20 मादा, नहीं, 100 बत्तख का मतलब अंडा देने वाली मादा। तो उसके लिए आपको चाहिए 15 से लेकर 18 मुर्गी आप रख सकते हैं जो कि अंडा वो भी देती हो, क्योंकि उसके अंडे के साथ आप इसके अंडे को बदल दीजिएगा तो उसे पता नहीं चलती है, वो अपने अंडे को भी से, सेवती है, इसके अंडे को भी hatch करती है। अगर मुर्गी अंडा नहीं देने वाली है तब उसे रखकर कोई फ़ायदा नहीं। तो आप 100 बत्तख के लिए 15 से 18 मुर्गियाँ रख सकते हैं जो अंडे देती है। तो दोस्तों कमेंट करके बताइएगा कि जानकारी कैसा लगा। ऐसे ही उचित जानकारी के लिए हमारे वीडियोज़ को देखते रहिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।